नमस्कार में आपके साथ सुधा शाओ और आप देख रहे हैं HBN News लॉग्डाउन के चौते चरण के शुरुवात हो चुकी है सरकार की गाइडनेंग के मुताबिक कही कही जगों पर छूट दे गई है लेकिन इसी के साथ सोशल डिस्टेंसिंग बनाये रखने को कहा गया है लेकिन विजयनगर तहसिल की तस्वीर कुछ और ही बया कर रही है विजयनगर तहसिल के बाजार तो खुले लेकिन यहां के लोग सोशल डिस्टेंसिंग की धज्या उड़ाते हुए दिखे देश भर में कोरोना का कहर जारी है वहीं गुजरात के सावरकांठा जिले में कोरोना संक्रमितों की संख्या 47 तक पहुँच गई है लेकिन बावजूद इसके विजनगर तहसील में लोगडाउन 4 के तीसरे दिन ही बाजारों में सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ती दिखाई दी मतादे कि लोगडाउन 4 में सरकार की ओर से कुछ छूट दी गई है जिसके चलते पूरा बाजार खुला दिखाई दिया HBN की टीम ने मोके पर ज़ाकर देखा कि कई जगाओं पर सरकार द्वारा दी गई गाइडलाइन का पालन नहीं हो रहा और अगर इसी तरह से लोग सोशल डिस्टेंसिंग के प्रती लापरवा रहे तो कोरोना का संक्रमन बढ़ सकता है और प्रशाशन के लिए काफी मुश्किले खड़ी कर सकता है इसलिए HBN News Channel ने भी लोगों से सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन के हिसाब से कारिय करने की अपील की कर दो सकता है जोड़ चुके हैं सर जी में यह बताना चाहता हूं कि कोविड नाइंटी सी वज़े से देश बर में लोकडाउन हुआ था और लोकडाउन की वज़े से कितनी सारी परिशानी भी सामना करना पड़ा है अभी जो सरकार ने जो गाइडलाइस जारी कि है चोथे चरण के अंदर तो कुछ गतिया विदा चुटशार्ट मिल चुकी है कई जगा बाजार खुल चुका है तो इसके बार में आपकी राय क्या है बहुत अच्छी बात है कि सरकार ने लोकडाउन में थोड़ी चुटशार दी है तो उसमें पहले तो बहुत तक्रीपे उठाई है हमने के घर में रहने जैसे जैल जैसा लग रहा था अब खुलने से हमारी जो छोटी छोटी रिक्वाइरमेंट थी वो भी पूरी हो रही है और लोगों को थोड़ी रहात मिली है और छोटा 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 कामदन्दा भी कर सकते हैं मजदूरी भी कर सकते हैं इसलिए बहुत अच्छी बात है ये और थोड़ा पालन डिस्टे संभावना हो सकती है इसके बारे में क्या कहना जाते हैं सक्रमान भी बढ़ सकती है सर लेकिन यह मजबूरी है क्योंकि अब एक अपने पीम सर ने भी कब बताया था कि आप और लोग यह कोरोना के साथ अपन को जिनकी जीनी पड़ेगी इस यह जल्दी खतम होने वाली बीम बता रहा हूँ अभी जो लोकडान हुआ था कोवेट 90 के बज़े से तब से अब जो सरकार ने गाइडलाइस जारी किया है अभी कई जगा बाजार भी खुल चुका है तो उसके बारे में आपकी राय क्या है बाजार खुला है अची बात है तो कुछ डिस्टेंट रखते सब्सक्राइब करने की बात करने की कोशिज करेंगे मैं आपको एक सवाल पुछना रता हूँ जी मेरा सवाल यही है कि जो सरकार ने जो कोवेट 90 चालू हुआ तब से जो सक्रमन ज्यादा बढ़ना सके इसलिए इसलिए जो लोकडाउन जारी कर दिया उनकी वजह से अभी चोथे चरन के अंदर जो लोकडाउन की जो कुछ गतिवी दिया सरकार ने जो गाइडलास दी है उसके मद्द देजर रखते हुए छूट चाट दे दी गई है मार्केट खुल चुका है और अभी भी मार्केट की वजह से कई लोग भीड़ बाड कहीं न कहीं दिखाई दे रही है उसके बारे आपकी राय क्या है अत्यरे सरकार स्रीये जे अगम चेती पगला भरी और जे लोकडाउन करूतु ये बूस्रस करी काम करूँ छे हमने अने अत्यरे जे लोकडाउन नी छूट साट आपी शे अने अत्यरे सोस्यल डिस्टन्स जड़वाई एवी रीते जो पबलीक और आम जनता धन्दा रोजगार करे तो कोई प्रोब्लेम हुबो थी शके वू नथी जे थी मारीतु एकर्वी नंती छे के आम जनता सोस्यल डिस्टन्स जड़वी और नानो मोटो उद्योग काम दंदो करी शके तो सरकार स्री नी एक नीती पी जड़वाई रेशे और आम पबलीक नी स्वास्थापन जड़वाई रेशे अने अत्यरे आपनी परिस्टिती इवी बनी चेक्या कोरोना सामें आपनी लड़वानी एक वर्षो सुधी लड़वी उलड़वुच पडशे यहां बहत नाती तेरे आपने साफचेती ना पगले थी आपने आपनी फेमिली और परिवाण नी साफचेत राखी अने अगम तो एमा कोई प्रोब्लेम थशेव मने लागतू ना थी एक और ही सवाल है कि यह जो जो लोग है वो सोच्छल डिक्सर कहीं नहीं नजर नहीं आता और अभी जो लोकडाउन की वज़े से सरकार ने बड़ा-बड़ा कदम उठाए है इस कदम के बारे में आपको क्या जान कर तो सरकारे जे पगला भर्या जे बिल्कुल व्याजबी आने सारा वरहला जे यह मन बहु परीवार आने बहु मानासो ना शी बचया छे आने सरकार आपने भारत देशना सरकास रिये तो अगम चे थी पगला भर्या यह बदलू एमनों खुब-खुबापारी छो के तेरे आ यहां नाना परिवार समझो के मोटा परिवार ना माना सु समझो पना त्यारे बता सूखी और संपन रीते जीवन जीवी रहा छे एट ले सरकार सी नो कुखुब आबर मानुश हुँ थेंक्यू वेरी मच आउन जो सरकार ने जारी किया पहले से तीन लोकडाउन तो जारी किया सभी जगा बंध हुआ था लेकिन चोथे चरण के अंदर कुछ मद्द देजर ध्यान में रखते हुए सरकार ने नई गाइडलांस की वज़े से मार्केट चालो भी हो चुक है इसके मोच उच्छाट मलेल ते बाबते आम जंताने स्प्रेश्यल डिसीजन ने जारवनीन काम जंदा अने उध्योग करवा जुए अने जागरुत्ता राखवी जुए आब आबते तकेदारी राखी सरकार ने नियम अनु पालन करी अने आपने चोकास पने कोरोना ने सामनों कर जो प्रामिंतरी साब ने जो जनता के लिए जो बीक हो रहा है वो अच्छा ही समझ रहा हूं में और आगे जालके भी ज्यादा टाइट होना चाहिए यह मेरी राए है कि जो अभी सरकार ले जो तीन चरण तक लोगडाउन बिल्कुल जारी किया था वहां कोई गुम्दा नहीं था लेकिन अभी चोथे चरण के अंदर कुछ गतियवीदा चुट्छाट की वज़े से बाजार चालू हो चुका है इसके बारे में आपकी राय क्या है जो चोथे सरन का जो लोगडाउन दिया गया है वह मानते कि कोई छुट्छाट दी गई है तो उसकी वज़े से जो लोगों की रोजगार धंदे थे वह वापस चालू भी हो है और हम मानते है कि लोगों को जीने के लिए इसकी रोजगारी भी होनी चाहिए लेकिन अभी भी खुद के अवेर्जनेस्ट के लिए खुद के स्वास्ते के लिए लोगों को सोशेल डिस्टंस बना रखी चाहिए और मास्क वगेरे खुद लगा करके बाजार में आए जरूरी काम है तो ही बाजार में आए और नहीं जरूरी बाजार में नहीं गुमें तो क्या है तो उस से मतलब लोगों का स्वास्ते अभी भी बना रहेगा क्योंकि अभी कोरोना वायरस गया नहीं है कोरोना की जो जो इस वायरस की जो विमारी है इसके वजह से रोज बरोज रोज बरोज केस बढ़ते ही जा रहे हैं तो हम आपके मात्यम से लोगों तब के अपील करना चाहेंग कि सोचल डिस्टंस बना के रखे और नहीं काम है तो बजर में ऐसे खाली फालतू नहीं गुमे और जो जरूरी काम है वो करते हुए अपने गर पे रहे और सुरक्षित रहे यहीं संदेश देंगे